Hello friend, welcome to friendspreparation YouTube channel. इस चैनल पर मैं कृष्णा आपके लिए लेके आता हूं एजुकेशनल वीडियो। इस वीडियो में मैं आपको पढ़ाने वाला हूं क्लास 9th Maths की बुक से chapter 6 lines and angles. इस चैप्टर की यह है फर्स्ट Exercise 6.1। 6.1 का फर्स्ट पार्ट में मैंने आपको क्वेश्चन नंबर 1 से लेकर के क्वेश्चन नंबर 3 तक क्वेश्चन सॉल्व करवाए थे। अब ये सेकंड पार्ट में मैं स्टार्ट करने जा रहा हूँ क्वेश्चन नंबर 4 ऑनवर्ड। अगर आपने प्रीवियस वीडियोस मिस कर दी हैं तो friendspreparation चैनल की प्लेलिस्ट सेक्शन में जाके class 9th Maths की प्लेलिस्ट में सारी वीडियोस आप मैथ्स की देख सकते हैं। चैनल पे फर्स्ट टाइम वीडियो देख रहे हैं तो चैनल friendspreparation को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस करिए ताकि आपको न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन रिसीव हो सके। इस क्वेश्चन में एक डायग्राम यानी फिगर आपको गिवन है 6.1 और क्वेश्चन कुछ इस तरह से है, in figure 6.1 if x plus y is equal to w plus z, then prove that AOB is a line. इस क्वेश्चन के अंदर 4 angles आप देख सकते हैं जिसमें सम टोटल आपको गिवन है कि x और y का सम टोटल और w और z का सम टोटल ये आपके पास इक्वल आपको गिवन है। और प्रूफ करने के लिए बोला जा रहा है कि ये AOB जो लाइन है इसे हमें प्रूफ करना है। तो हमें ये लाइन है या नहीं है इसे प्रूफ करने के लिए सबसे पहले हम लोग सोल्यूशन नोट कर लेंगे और उसके बाद जो भी चीज हमें गिवन है उसे एज इट इज लिख लेते हैं। तो जो इन्फॉर्मेशन आपको इस क्वेश्चन में गिवन है तो आप लिखोगे given that x plus y is equal to W plus Z, ठीक है। इतना लिखने के बाद नेक्स्ट जो भी आपके पास इंफॉर्मेशन है, जैसे अगर आप ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पे एक पॉइंट O है और O के अराउंड में ही ये सारे एंगल क्रिएट हो रहे हैं। इट मीन्स ये हुआ कि आप ऐसे भी लिख सकते हैं कि x plus y plus W plus z is equal to आपके पास 360 डिग्री हो जाएंगे। और रीजन लिखोगे तो आप लिख सकते हो कि since all angle, all angles around point O, अगर आप पॉइंट O को देखेंगे तो ये सारे के सारे जो एंगल है इसके अराउंड बन के आ रहे हैं। इट मीन्स ये हुआ कि इस पॉइंट से ही सारे एंगल क्रिएट हो रहे हैं। तो ये जो O पॉइंट है यहाँ पे टोटल जितने भी एंगल क्रिएट होंगे इन सब का टोटल क्या होगा, 360 डिग्री हो जाएगा। अब इसको थोड़ा सा और सिंप्लीफाई करते हैं कि जैसे आपके पास गिवन है, ठीक है, कि आपके पास है x plus y is equal to W plus z, ठीक है, तो ये w प्लस z की जो वैल्यू है तो मैं यहाँ लिख सकता हूं कि put w plus z is equal to x plus y, ये मैं पुट कर रहा हूं, ठीक है, और इसे यहां पे लिख लेंगे। तो आपके पास जो x प्लस y है इसे एज इट इज रहने देना और उसके पास जो कंप्लीट वैल्यू है आपके पास w प्लस z, ये जो वैल्यू है इसी की जगह हम लोग लिख लेते हैं x प्लस y लिख लेते हैं और ये आपके पास 360 जो राइट हैंड साइड में इसे एज इट इज रहने दो। नेक्स्ट स्टेप में हम क्या करेंगे कि ये जो वैल्यू है इनको ऐड कर लेते हैं। तो आपके पास ये x प्लस वाई और ये x प्लस वाई, यानी कि आप इसे इस तरह लिख सकते हैं two x plus two y and that is equal to three sixty degree. Further आप यहाँ टू कॉमन ले सकते हैं और ये आपके पास x प्लस वाई हो गया और इधर ये थ्री सिक्सटी आ गया। अच्छा, इसके बाद आप फर्दर आगे कर सकते हैं कि जो वैल्यू आपके पास ये x प्लस वाई है, अगर मैं इसकी वैल्यू निकालना चाहूं तो ये मेरे पास आ जाएगा 360 डिग्री डिवाइड बाय टू हो जाएगा, क्योंकि 360 डिग्री इधर है और ये जो टू मल्टीप्लाई में था ये डिवाइड में आ जाएगा। यानी जब आप 360 को टू से डिवाइड करेंगे तो आपके पास रिजल्ट 180 आ जाएगा। ठीक है, 180 आने का मतलब ये हुआ कि ये अगर इसे ध्यान से देखें, ए ओ बी को ध्यान से देखें तो यहाँ पे एक्स एक एंगल क्रिएट हो रहा है और एक ये वाई एंगल क्रिएट हो रहा है, और जब किसी भी पॉइंट पर जितने भी angles हो उनका सम टोटल 180 आ जाता है, इट मींस वो क्या क्रिएट हो जाता है, एक लाइन क्रिएट होता है। यानी कि आपके पास ए ओ बी क्या हो गया, लाइन। तो आप ये लिख सकते हो कि when x plus y is equal to 180 degree, it means, it means line A O B is a line. ठीक है, और ये क्यों हो रहा है, क्योंकि आप देख सकते हो कि एक स्ट्रेट लाइन क्रिएट होगी और इसमें जितने भी एंगल क्रिएट होंगे उसके हम क्या कह सकते हैं कि वो 180 डिग्री के, अ, की वजह से ही ये सारा का सारा क्या हो गया कि ये एक स्ट्रेट लाइन इसे आप बोल सकते हो। बस यही हमें प्रूफ करना था, तो आप लिख सकते हो हेंस प्रूव्ड। बस इतना सा काम इस क्वेश्चन के अंदर था। नेक्स्ट है आपके लिए क्वेश्चन नंबर फाइव। क्वेश्चन को एक बार रीड करते हैं और फिर डायग्राम को समझते हैं। In figure 6.17 POQ is a line, ray OR is perpendicular to line PQ, OS is another ray laying between ray OP and OR. Prove that angle ROS is equal to half of angle QOS minus angle POS. इस क्वेश्चन को पहले हम समझते हैं कि इस क्वेश्चन के अंदर एक लाइन आपको गिवन है जो कि आप देख सकते हो POQ आपको एक लाइन गिवन है, उसके ऊपर एक रे है जो कि परपेंडिकुलर है जिसका नाम है OR। ठीक है, इसके अलावा एक और रे है इसके अंदर जो है आपके पास OS, और ये इनके बीच में है, यानी कि जो फर्स्ट रे है पीओ, पीओ और, और OR, इसके बीच में एक और रे है आपके पास जिसकी, अ, जो नाम जो है इसका OS है। अब क्वेश्चन ये है आपके पास कि यहाँ पे जो एंगल क्रिएट हो रहा है ROS, ROS का मतलब है ये एंगल, इसे मैं एंगल वन नाम रख देता हूँ। ठीक है, इस एंगल की जो वैल्यू होगी इसके बारे में इंफॉर्मेशन गिवन है आपको कि ये, अ, QOS, QOS, QOS का मतलब ये है, अगर इसे एंगल टू अगर इसका मैं नाम रख दूं तो एंगल वन की जो वैल्यू आपको प्रूफ करनी है कि एंगल वन प्लस टू में से अगर आप थर्ड एंगल यानी कि जो एंगल POS इसे माइनस करेंगे तो ये इसके इक्वल आ जाएगी। यानी कि ये आपको बोला जा रहा है कि, कि एंगल वन की वैल्यू आपके पास हो जाएगी एंग, एंगल वन की value angle one plus two माइनस एंगल थ्री, और इन सब की जो भी वैल्यू आएगी उसका अगर हम हाफ करेंगे तो वो एंगल वन के इक्वल हो जाएगी। ये प्रूफ करने के लिए बोला जा रहा है। और इसी को समझाने के लिए यहाँ पे आप फिर देख सकते हैं कि आपके पास ये आर ओ एस, आर ओ एस का मतलब है एंगल वन, और उसके बाद जो ये क्यू ओ एस है, क्यू ओ एस का मतलब है एंगल वन प्लस टू, और आपके पास जो पी ओ एस है ये माइनस करेंगे वन एंड टू में से, तो ये फर्स्ट एंगल हमारे पास आएगा जब हम इसका हाफ करेंगे यानी वन बाई टू करेंगे। तो क्वेश्चन आपको क्लियर हो गया। इस क्वेश्चन में हमें प्रूफ क्या करना है, तो सबसे पहले हम लोग सोल्यूशन लिख लेते हैं। और सोल्यूशन लिखने के बाद जो भी वैल्यू है सबसे पहले ध्यान से देखो तो आपके पास ये बोला गया कि आपके पास ओ आर परपेंडिकुलर है पी क्यू पे, तो आप इस बात को यहाँ पे मेंशन करोगे कि O R is perpendicular on P Q, ठीक है। इसका मतलब ये हुआ कि एंगल टू और एंगल वन प्लस थ्री, ठीक है, ये दोनों के दोनों क्या होंगे, ये एंगल टू और इसके अलावा एंगल थ्री प्लस एंगल वन, ये सबके सब 90 डिग्री के हो जाएंगे। ये भी 90 डिग्री का हो जाएगा और इसका जो टोटल आ रहा है ये भी आपके पास 90 डिग्री का हो जाएगा, क्योंकि ये परपेंडिकुलर है। इट मींस ये हुआ कि ये इसे हाफ हाफ पार्ट में डिवाइड कर रहा है और दोनों 90 डिग्री के हो जाएंगे। तो आप इसे इस तरह से लिख सकते हैं, ये जो वैल्यू है ये समझाने के लिए यूज कर रहा हूं मैं आपको, ठीक है। अब क्वेश्चन यहाँ पे कर रहे हैं तो आप यहाँ पे ये लिख सकते हैं जो वैल्यू आपके पास है आर, आर ओ क्यू है आपके पास, ठीक है, तो आप ये लिख सकते हैं आर ओ क्यू, ठीक है, angle R O Q is equal to आपके पास एंगल आर ओ पी, ठीक है, और इन सब की वैल्यू क्या हो जाएगी, 90 डिग्री हो जाएगी। तो इसे हम ऐसा करते हैं कि ये जो दोनों वैल्यू है इन दोनों वैल्यू को लेके चलते हैं। तो एंगल आपके पास आर ओ क्यू इक्वल है एंगल आर ओ पी के, ठीक है, ये आपके पास वैल्यू है। अब ये जो आर ओ क्यू है, यानी कि ये देखो आर ओ क्यू को एक बार ध्यान से देखो, इसे रफ कर देता हूं, आर ओ क्यू, ठीक है, आर ओ क्यू को आप इस तरह से लिख सकते हो, इस आर ओ क्यू को अगर इस पूरे में से, ये जो पूरा कंप्लीट पोर्शन है, ठीक है, इस पूरे में से ये वाला पोर्शन अगर मैं माइनस कर दूं पूरे में से, तो मेरे पास क्या आ जाएगा, आर ओ क्यू आ जाएगा, ठीक है। तो आर ओ क्यू की जगह मैं इसे कुछ इस तरह से लिख देता हूं कि angle Q O S, Q O S का मतलब ये पूरा, ठीक है, और इसमें से ये छोटा पोर्शन जो आपको दिख रहा है यानी कि angle R R O S अगर मैं माइनस कर दूं, ठीक है, तो हमारे पास ये एंगल आ जाएगा। तो यहां पे लिख देता हूं मैं आर ओ एस, ठीक है, जरा ध्यान से देखना, इस पूरे जो 90 डिग्री का एंगल था इसे मैंने क्या किया, टोटल में से ये माइनस किया तो ये पोर्शन मेरे पास आएगा, तो मैंने यहाँ पे इसे रिप्लेस कर दिया। अच्छा, अब ध्यान से देखो जो आपके पास ये आर ओ पी है आपके पास आर ओ पी, इसे भी आप ब्रेक कर सकते हो, और इसे ब्रेक करने के लिए आप ये कर सकते हो कि ये वाला पोर्शन, ठीक है, ये जो पोर्शन बन के आ रहा है ये वाला पोर्शन और ये वाला पोर्शन, इन दोनों को प्लस करके भी आप लिख सकते हो, यानी कि इसे आप लिख सकते हो, आ, अगर मैं इसे थोड़ा सा थोड़ा सा ब्रेक करूं तो मैं इसे लिख सकता हूं angle पी ओ एस, ठीक है, और उसके बाद ये प्लस में लिख सकता हूं आर ओ एस, ठीक है। मैं इसे पूरे कंप्लीट को ब्रेक कर दिया, ये पोर्शन और ये पोर्शन, तो आपके पास इस तरह से आ गया। अब इसे सिंप्लीफाई करेंगे हम लोग कुछ इस तरह से कि जो हमारे पास आर ओ एस है, देखो लेफ्ट साइड में भी आर ओ एस है और राइट साइड में भी आर ओ एस है, इनको एक तरफ कर लेते हैं, आर ओ एस आर ओ एस, ठीक है। तो यानी कि ये आपके पास Q O S, angle Q O S को इधर रहने देते हैं और ये जो पी ओ एस है इधर लेके आ जाते हैं इसे, एंगल पी ओ एस, इधर ये पॉजिटिव में है, साइड चेंज करोगे नेगेटिव में हो जाएगा। और ये एंगल आपके पास आर ओ एस जो है इसे इधर लिख लेते हैं, और ये जो आर ओ एस माइनस में था इधर आके ये प्लस में हो जाएगा, तो इसे आप लिख सकते हो आर ओ एस, ठीक है। अब ये जो पोर्शन आपके पास Q O S minus P O S है इसे एज इट इज रहने देते हैं, ठीक है, यानी कि ये क्यू ओ एस एंगल और माइनस एंगल पी ओ एस, ठीक है। अब इन दोनों को प्लस करोगे तो आपके पास आ जाएगा एंगल आर ओ एस और इसका डबल हो जाएगा, ठीक है। ये जो टू इधर मल्टीप्लाई में इसे आप इस तरह से लिख सकते हो, इसे इसके डिवाइड में, यानी कि one by two of angle Q O S minus P O S, ठीक है, और ये किसके इक्वल हो जाएगा, एंगल आर ओ एस के इक्वल हो जाएगा। अगर आप ध्यान से देखिए इस क्वेश्चन में आपको यही प्रूफ करने के लिए बोला गया था कि आपके पास आर ओ एस की वैल्यू, यानी ये जो आर ओ एस है इसकी वैल्यू किसके इक्वल होनी चाहिए, इन दोनों को माइनस करने के बाद, यानी Q O S minus P O S का हाफ करना था। अब ये जो इस तरह से आ रहा है इसे थोड़ा सा सिंप्लीफाई करके आप इस तरह से भी लिख सकते हैं कि इसे राइट हैंड साइड वाले को लेफ्ट हैंड साइड में ले आओ, लेफ्ट हैंड साइड वाले को राइट हैंड साइड में ले आओ। तो मैं इसे थोड़ा ऊपर लिख लेता हूं, आप लिख सकते हो angle R O S is equal to half of angle Q O S minus angle P O S. बस ये प्रूफ करना था, फर्दर आप लिख दोगे हैंस प्रूव्ड और आपका ये क्वेश्चन सॉल्व हो गया। उम्मीद करता हूं ये वाला क्वेश्चन आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा, तो वीडियो को लाइक जरूर करना। नेक्स्ट है आपके लिए क्वेश्चन नंबर सिक्स। इस क्वेश्चन में आपको गिवन है कि it is given that angle X Y Z is equal to 64 degree and X Y is produce to point P. Draw a figure from the given information. If ray Y Q bisect angle Z Y P, then find X Y Q and a reflexive angle Q Y P. अब देखो इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए तो सबसे पहले हम लोग ये जो फिगर हमें ड्रॉ करना होगा और ये जो इन्फॉर्मेशन हमें गिवन है इसकी हेल्प से हम लोग इसे ड्रॉ कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, सोल्यूशन लिखेंगे और जो हमें गिवन है उस चीज को यहाँ मेंशन कर देंगे कि given that angle X Y Z is equal to 64 degree. अब ये सी, ये एंगल हम इसे हम ड्रॉ करेंगे तो कुछ इस टाइप का ये ड्रॉ करके आ जाएगा। वाई यहाँ पे सेंटर में है, यानी कि इसकी बात की जा रही है, ये आपके पास ये 64 डिग्री हो जाएगा। तो वाई मैं इधर लिख देता हूँ, एक्स यहाँ पे लिख देता हूँ पॉइंट, और ये जो पॉइंट आएगा आपका जेड पॉइंट आ जाएगा। फर्दर आपको बोला जा रहा है कि इसे आप प्रोड्यूस करना है, एक्स वाई को फर्दर प्रोड्यूस करोगे, आगे तक ले जाओगे और ये पॉइंट पी आएगा आगे जाकर के। तो इसे मैं फर्दर एक्सटेंड करके एक पॉइंट पी भी ड्रॉ कर लेता हूँ, ठीक है। अब इतना करने के बाद यहाँ पे एक रे आपको फर्दर ड्रॉ करनी है जिसका नाम होगा क्यू वाई, वाई ये रहा, क्यू और चाहिए, तो यहाँ पे एक पॉइंट क्यू हो जाएगा। ये इसको बाइसेक्ट करेगी, इस पूरे कंप्लीट एंगल को हाफ हाफ पार्ट में बाइसेक्ट करेगी। अब बाइसेक्ट करने के बाद आपको ये बोला जा रहा है ये जो एंगल होगा जेड वाई पी, ठीक है, ये देखो जेड ई पॉइंट ये रहा, वाई पॉइंट ये रहा और पी ये रहा, यानी ये जो पूरा कंप्लीट पोर्शन है इसको ये रे बाइसेक्ट करेगी, ठीक है। अब आपको बोला जा रहा है कि आप इसकी हेल्प से अब यहाँ पे आपको बोला जा रहा है कि आपको फाइंड आउट करना है एक्स वाई क्यू। तो पहले एक्स वाई क्यू को देख लेते हैं कहाँ है, एक्स वाई क्यू, ठीक है। तो ये एक्स वाई और क्यू की जो वैल्यू है, यानी ये पूरी वैल्यू हमें फाइंड आउट करनी है कि इस पूरी की वैल्यू क्या होगी, पहला काम। फिर दूसरा काम आपको ये बोला जा रहा है कि आपको रिफ्लेक्सिव एंगल, रिफ्लेक्सिव एंगल का मतलब होता है angle more than 180 degree but less than 360 degree, ठीक है। तो ये जो एंगल आपके पास क्यू वाई पी की वैल्यू भी आपको फाइंड आउट करना है। तो पहले हम क्यू वाई पी देख लेते हैं कहाँ है, ये रहा क्यू, ये वाई, ये पी, यानी कि इस एंगल को देखेंगे तो ये क्या बन रहा है, ये आपके पास एक्यूट एंगल बन रहा है। लेकिन आपको इसकी वैल्यू फाइंड आउट करने के लिए नहीं बोला जा रहा है, इसको छोड़ करके यानी कि यहां से लेके स्टार्ट करके ये पूरा नीचे तक हम जाएंगे तो ये जो एंगल क्रिएट हो रहा है, यानी कि रिफ्लेक्स एंगल जो क्रिएट हो रहा है, इसकी वैल्यू हमें फाइंड आउट करना है, ठीक है। तो क्वेश्चन अभी आप, अभी तक आपको क्लियर हो गया होगा इस क्वेश्चन में करना क्या है। तो जैसे आपने ये एंगल सबसे पहले ये जो 64 डिग्री है इसे आपने ड्रॉ कर लिया, ये रे आपने ड्रॉ कर लिया और इसमें जो बाइसेक्ट करने के लिए बोला गया था वो भी आपने कर लिया। तो इसके अकॉर्डिंग हम लोग क्या करते हैं, सबसे पहले जो फर्स्ट वाला पोर्शन है यानी कि एक्स वाई क्यू इसे फाइंड आउट करते हैं। तो यहाँ पे जैसे ये आपको गिवन है कि यहाँ पे ये एक्स वाई पी ये एक लाइन है, ठीक है। लाइन का मतलब ये हो जाएगा कि आपके पास जितने भी एंगल होंगे, जैसे फर्स्ट एंगल आपके पास एक्स वाई जेड, ठीक है, और उसके बाद नेक्स्ट एंगल इसी के बीच में आपके पास जो नेक्स्ट एंगल है जेड वाई क्यू, ठीक है, एंगल जेड वाई क्यू, और जो थर्ड एंगल आपके पास है पी वाई क्यू या फिर क्यू वाई पी भी लिख सकता हूं, एक ही बात है। तो एंगल क्यू वाई पी, इन सब की वैल्यू किसके 180 डिग्री के इक्वल हो जाएगी। अब इस क्वेश्चन में ये गिवन है कि इसकी वैल्यू आपके पास 64 डिग्री है, तो यहां आप मेंशन कर दोगे। अब ये दोनों जो एंगल है आपके पास, ये वाला और ये वाला एंगल, ये दोनों क्या हो रहा है, इसे एक लाइन बाइसेक्ट कर रही है। बाइसेक्ट करने का मतलब ये है कि यहाँ पे ये जो एंगल आपके पास जेड वाई क्यू ये इक्वल होगा क्यू वाई पी के, और रीजन क्या है कि यहाँ पे ये जो क्यू क्यू वाई है ये क्या कर रही है, बाइसेक्ट कर रही है इस पूरे complete angle P P Y Z, यानी कि जेड वाई पी की वजह से, जेड यहाँ जेड वाई पी की वजह से आप ये कह सकते हो कि ये दोनों क्या होंगे, इक्वल होंगे, क्योंकि ये क्यू वाई से बाइसेक्ट कर रही है। तो हम दोनों हम लोग क्या कर सकते हैं, इसकी जगह, इन दोनों की जगह एक दूसरे की वैल्यू को हम रिप्लेस कर देते हैं। देखो यहाँ पे आपको कैलकुलेट करने के लिए बोला जा रहा है कि एक्स वाई क्यू की वैल्यू फाइंड आउट करिए। तो एक्स वाई क्यू की वैल्यू फाइंड आउट करने के लिए मैं इसकी वैल्यू को रिप्लेस कर देता हूं। तो यहाँ पे जब आपके पास जो जेड वाई पी है इसे जेड वाई क्यू इसे ऐसे रहने देता हूं, और इस वाली वैल्यू को भी मैं Z Y Q ही लिख लेता हूं, जो कि 180 डिग्री के इक्वल होगी। वो इसलिए क्योंकि ये दोनों एंगल इक्वल है। अब इसे फर्दर एक्सटेंड करोगे तो इन दोनों का प्लस करोगे तो आपके पास two angle Z Y Q is equal to हो जाएगा आपके पास 180 डिग्री और माइनस सिक्सटी फोर डिग्री, ठीक है। अब जब इसमें से 64 माइनस करोगे आप, ठीक है, तो ये आपके पास वैल्यू यहाँ पे माइनस करके देख लेंगे हम लोग कि 180 में से 64 माइनस करेंगे तो ये 6 आ गया और ये आपके पास 1 आ जाएगा और ये 116 आपके पास इसकी वैल्यू आ गई। तो 116 इधर आ गया आपके पास, और ये जो 2 मल्टीप्लाई में था इसे मैं इधर साइड चेंज करके लिखूंगा तो ये डिवाइड में आ जाएगा, यानी आपके पास एंगल जेड वाई क्यू की वैल्यू आ जाएगी जब इसे आप डिवाइड करेंगे। और जब आप इसे डिवाइड करेंगे 2 से तो इसकी वैल्यू यानी कि जेड वाई क्यू की वैल्यू आपके पास 58 डिग्री आ जाएगी। यानी कि आपने ये वाला जो पोर्शन है, ये बीच वाला जो पोर्शन है, इसकी वैल्यू आपने फाइंड आउट कर लिया है, ठीक है, यानी कि इसकी वैल्यू आपने फाइंड आउट कर लिया जो कि आपके पास 58 डिग्री आ गया। अब क्वेश्चन में जैसे आपको बोला गया कि फर्स्ट एंगल आपको फाइंड आउट करनी है कि एंगल एक्स वाई क्यू की वैल्यू फाइंड आउट करनी है, एक्स वाई क्यू, तो एक्स वाई क्यू को अगर ध्यान से देखोगे तो एंगल एक्स वाई जेड यानी कि angle X Y Z plus आपके पास एंगल जेड वाई क्यू होगा। तो इसकी वैल्यू आप निकाल चुके हो, इसकी वैल्यू आपको गिवन है, तो आप प्लस करके इसका आंसर निकाल सकते हैं। यानी कि एंगल एक्स वाई क्यू की वैल्यू हमारे पास ये पहले सबसे पहले 64 ये वाला, और इसके अलावा ये जो 58 है, ठीक है, इसकी वैल्यू प्लस करेंगे तो हमारे पास रिजल्ट आ जाएगा। तो यहाँ पे रफ में आप क्या करोगे, इन दोनों को प्लस करो और अपना आंसर निकाल लो, ठीक है। तो ये आपके पास 112 इसका रिजल्ट आ गया, यानी कि आपने एंगल एक्स वाई क्यू ये आपने फाइंड आउट कर लिया। इसके बाद नेक्स्ट आपको बोला गया कि एंगल क्यू वाई पी, ठीक है, क्यू वाई पी का मतलब ये हुआ कि इस वाले एंगल की बात की जा रही है, इसकी वैल्यू, तो इसकी वैल्यू और इसकी वैल्यू दोनों इक्वल होगी जो कि 58 होगी। देखो यहाँ पे हमने कंडीशन भी लिखा था, तो आप ये लिख सकते हो फर्दर आगे कि आपके पास जो एक्स, जो वैल्यू होगी P angle Q Y, Q Y P की, ठीक है, angle Q Y P is equal to होगा आपके पास क्यू वाई पी, ठीक है, Q, Q Y P equal होगा आपके पास जेड वाई क्यू के, जेड वाई क्यू की। अब इसकी वैल्यू आपने 58 निकाला था, तो आप लिख सकते हो कि भाई ये Q Y P is equal to 58 हो गया। लेकिन क्वेश्चन में आपको ये निकालने के लिए नहीं बोला जा रहा है, इसका रिफ्लेक्स बोला जा रहा है कि reflex angle, angle Q Y P. तो इसके लिए आप क्या करेंगे, 360 में से ये पूरा माइनस कर देंगे 58, तो आपके पास ये रिजल्ट आ जाएगा। और जब इसे आप माइनस करेंगे तो ये रिफ्लेक्स एंगल जो है आपके पास एंगल क्यू।
पी वाई ये आप माइनस करेंगे तो 302 आपके पास ये रिजल्ट आ जाएगा। यानी कि 360 में से 58 अगर आप माइनस करेंगे तो ये आपके पास जो रिजल्ट है 302 ये आपके पास आ जाएगा। तो इस तरीके से आप इस वाले क्वेश्चन यानी कि लास्ट क्वेश्चन को भी सॉल्व कर सकते हैं। आई होप आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा इस क्वेश्चन को आंसर कैसे कैलकुलेट करना है। वीडियो पसंद आती है वीडियो को लाइक करना। इसके बाद आपको नेक्स्ट वीडियो यानी कि 6.2 देखनी है और क्वेश्चन की प्रैक्टिस करिए। कोई डाउट है, कुछ नहीं क्लियर हो रहा है तो नीचे कमेंट में लिख के भी पूछ सकते हैं। इसके अलावा आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, मेरी आईडी है at the rate mister Krishna Shah, जहाँ मैसेज करके अपने डाउट्स वगैरह आप मुझसे पूछ सकते हैं। चैनल पे फर्स्ट टाइम वीडियो देख रहे हैं तो चैनल friendspreparation को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन रिसीव हो सके। Thanks for watching, bye bye.